हलो एब्रिवन कैसे हैं आप सब स्वागत आपका मेरी यूटीब चनल सेलप श्ली पर दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त बंडी चौधरी चलिए आज बात करूंगा मैं एसेसर नेवी और डबल ए या हो एयर फोर्स वैसे प्रेटिस सेट की बात करें तो यह प्रेटिस सेट है आपके सामने एसेसर नेवी का तो फ्रेंट्स चलिए क्वेशन पर चलने से पहले मैं कहना चाहूंगा जो बाई इसमें नए आए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब क दिखाते हैं देखिए हमारे पास क्वेशन दे रखा है एककई बंवर क् You अछो arespace क्वेशन को कैसे करेंगे जब ऑफ डोग है तो इसकी वेरिदि ऐहा होता है तो इसकी वेरिद्धी खरें प creative इक सब्सक्राइब करें है जब्सक्राह इंट् Ond Gesसीए तो आप देख से चलते हैं तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले हम इसमें लिमिट पूट करके देखेंगे तो आप देख पाएंगे इसमें यह लिमिट कुछ इस तरीके से बनेगी कि तो सब चलते हैं कि अंधार रूप होता है जब अन्धार रूप होता तो हम कैसे सूल करेंगे सबसे बेस्ट तरीका होता है इसका हम DL आउस्पिटल लगा देंगे और DL आउस्पिटल कैसे लगाएंगे आप जानते हैं नीचे जब सक जब तक नीचे से X नहीं हटेगा तब तक फ्रेंट्स इंफिनिटी आत्मत इंफ अगर one upon infinity है तो इसकी वैलीव क्या होती है Fren allora हमेशना याद रखिए अगर गर ववन अपों 0 हे तो Friends इसकी horrend day होती है infinity आप इस चीज को याद रखिएगा चलिए तब तक नीचे से नहीं हटेगा एकस तो फ्रेट सबसे में आपके लिए रुकाइर करूंगा इसके लिए कि आप इसका टू टाइमस अगर आपका टू टाइमस इसका डिफेंशिल करेंगे करेंगे इसका यहां पॉर वाले को करेंगे ऐसी ही और यीपॉन करेंगे में पर सबसे आपके का लेंगे ग्याही हुर्ण तो देखिए अब इसका हम डिफेरेंशल करेंगे और नीचे वाले का अगल डिफेरेंशल करेंगे तो आप देख सकते हैं उपर आएगा फोर और नीचे क्या आजाएगा नीचे आपको देखिए इसका करेंगे फैले एक टाइम एक वर किया तो हमार पास क्या आएगा फोर एक्स दोबारा किया तो फोर रह जाएगा नीचे करेंगे इसका तो अपन्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् लॉग 243 फ्रेंट्स एक बात समझ लीजिए इसमें यह 243 लिखा है इसकी चेकर लिखा हुआ है 343 यह गलती से प्रिंट हो रखा है आपने अगर यह मल्टिप्लाइम होते तो प्लस में जाते जामेशा जब मल्टिप्लाइम होते जैसे होता लॉग A and B तो हम कैसे लिखते हैं लॉग A into B होता तो लिखते हम लॉग A प्लस लॉग B यह आपको पता होगा अगर आपको नहीं पता तो हमने वीडियो डाल रखा है लॉग के उपर अच्छा सा वीडियो डाल रखा है आप उसे देखेंगे तो आपके लॉग के जितने भी डाउट से आपको खिलियर हो जाएंगे चलिए आपको पता चलिए क्या लख होगा लॉग 343 अपन दो सो पत्चीस तो चलिए इसको हमने लेख सकते हैं माइन लॉग 2343 माइनस लॉग 625 के लिए 625 लेख सकते हैं लिख फाइव की पावर 4 के लिए इतना लिख सकते हैं तो फ्रेंड्स आपको यह पता होना चाहिए जब हमारे पास कोई चीज ऐसे लिखी हो लॉग एक की पावर X तो यह लिखा जाएगा फ्रेंड्स लॉग A और जो X होता है इंटू में आगे ऐसे लिख सकते हैं तो इसका हमने क्या बनाया था एक बनाया था लॉग 7 की पावर 3 तो 3 आगया अगया 3 लॉग 7 माइनस अब यह बनाया था लॉग 5 की पावर 4 तो 4 आगया तो पावर होती आ गया जाती है लोग 5 तो ऐसा आपसन कौन सा है आपसन नमर ए चलिए नेक्स चलते हैं यह दे रखा है कॉस इन्वर्स अंडरूट वन प्लस कॉस अपॉइंट तो इसको हम कैसे सॉल करेंगे तो देखें सबसे अच्छा तरीका होता है पहले इसे करेंगे कैसे करेंगे तो फ्रेंट कैसे आप जानते होंगे यह फॉर्मुला किस चीज का होता है वन प्लस ऐसे लिखा होता है किस चीज का फॉर्मुला होता है यह होता है फ्रेंट टू कॉस स्क्वाइर जो यह ठीटा गया रखा एक्स दे रखा तो एक्स अपॉन टू हो जा गया तो अंडरूट में क्या आएगा अंडरूट में आएगा फ्रेंड्स ओनली एक्स उरी कॉष इसकोर्थ ऐखाइगा इसके जगर क्या हैगा ऑसे चॉष एक्सपार मुस्ती देखेंगे, यह इसे ऑंडरूट से बांद करेंगे तो रूटसे इसकोर्ट रूट कड़ गया, clear तो बचेगा हमारे पास cos inverse cos x upon 2 जब हमारे पास बचा cos inverse sorry जब बचा हमारे पास cos inverse cos x upon 2 तो cos से cos कर गया friends और बचा गो कि हमारे पास answer x upon 2 चलिए friends next question पर चलते है next question दे रखा a यदि a equal to दे रखा है 3, 4, 5 next दे रखा है friends आपको नजन नहीं आ रहा हो तो आप देखिए आपकी छोड़ा screen कर दे थे थोड़ा next दे रखा है 4, 5, 7, 8, 3 friends इसमें minus कर वा रहा है a minus b friends जान लीजिए a में से b को minus करना है तो friends जो common होंगे यों कट जाते है देखिए 4, 5, 4, 5 कट गए और इसमें कोई common है option number क्या है इसका फिप्ट का d चलिए next चलते next दे रखा a यादे a कल्टू दे रखा यादे a यह है तो a square क्या होगा तो friends आप जान लीजिए a square निकाले क्या होगा a square के लिए करेंगे friends a square निकालेंगे तो 2, 2, 0 ऐसे इसका करेंगे 0, 2, 2, 0 clear इतना clear हो गया अब देखो पहले रो का पहले column से कैसे करेंगे 0 का किया 0 से 0 से 0 का किया तो 0 से 0 का किया 0 अया clear अब 0 का किया अमने 2 से तो हमारा क्या answer आएगा 0 clear plus 0 अब देखो अब हम इस 2 का करेंगे इस वाले से 2 तोना 4 होता है friends तो देखिए हमारा पास बन क्या राजा में हमने स्क्वाइर किया तो हमारा ऑप्शन आएगा इसी तरी के से करेंगे तो सबका ऑप्शन आएगा अगर आपके समझ में नहीं आए तो इस फ्रेंट्स हमने मैट्रिक्स से रिगाडिंग आपके लिए पहले एक वीडियो डाल रखा है आप उसमें देख सकते हैं प्रेंट्स इसमें बहुत लेंधी हो जागा अगर हम आपको ऐसे बताने लगे उसमें आपके लिए बता रखा ह लाए ये और उसमें चैक किजीए चलिए नेक्स का कीसे हम इंटिकेशन करें गी तो आप जानते होंगे अगर नहीं जानते तो आप जान लीजिए कैसे हम इसे टैकल करेंगे देखिए हमारे पास लिखा रहता है चैन टुएक्स तो उसको क्या लख सकते हैं इसको इंट्व 2 sin x cos x क्योंकि इसी की वेली होती है sin 2x क्लियर 2 sin x cos x क्लियर multiply में हैं सभी ठीक है इतना क्लियर हो गया अब देखो upon में क्या रखा है sin x तो sin x से sin x कट क्या तो बचा गया 2 cos x क्लियर तो हमारे पास बचा 2 cos x अब इसका क्या करना हमें integration तो करिए 2 बाहर आ गया cos x क्या होता है friends sin x plus c तुमारा option क्योंसा सही है इसमें से आप देख सकते हैं कोई मिल रहा है option इसमें option number d none कोई नहीं है आप देख सकते हैं यह आपको लग रहा हुआ answer है लेकिन माइनस का sign है रखिएगा cos x का हमें साब sin x होता है लेकिन differential करते हैं तो उल्टा होता है cos का क्या होता है माइनस का sin x होता है clear चलिए next चलते हैं तो friends अगला question दे रखा है हमारा सामने कि limit extend to 0 और दे रखा है sin a upon a x upon sin v x तो इसमें हमें करेंगे क्या आप से कैसे solve करेंगे तो आप जान लीजिए इसके लिए बढ़िया होता है कि आपने limit पढ़ियोगी standard limit थी limit extend to 0 हो और लिखाओ sin x upon x तो इसकी value होती है friends हमेंसा one clear आपने यह पढ़ा होगा तो हमें कुछ ऐसा ही करना है इसमें कुछ उपर नीचे ऐसे multiply करने है तो कैसे करेंगे देखिए अगर हम यहां करते हैं यहां लिखते है limit extend to 0 और उपर पहले उपर वाले कर रहा हूं friends में sin x, sin a वाले का तो हम करते हैं यहां sin sorry limit extend to 0 लिखते हैं sin ax अपन लिख दिया हमने sin ax और इसी से क्या कर दिया है उपर multiply कर लिए sin ax ते के लिए sin ax उपर है sin ax नीचे हमने इसका अपनी तरफ से multiply कर लिए तो फ्रेंट 0 limit की वज़े से क्या हो गया sin ax और sin upon में लिखा हुआ ax तो इसकी वज़े से क्या हो जाएगा इसकी value आएगी friends हमरे पास limit extend to ax बचेगा के लिए यह हमारे पास बचेगा ऐसी नीचे वाले का करेंगे तो नीचे में क्या बचेगा अब यहां पर कुछ बचा ही नीचे तो हमारे पास option क्या बच रहा इसके लिए तो हमारे पास कुछ नहीं बचा तो हमारे पास बचा एप अपन बी तो limit limit कब लगाते हैं जब आप यहां एक्स देर का तो 45 प्लस 30 के लिए तो आप जानते हैं को 10a प्लस b का फोर्मला क्या होता है इसका फोर्मला होता है तो कैसे होता है एसका फोर्मला होता है 10a प्लस 10b 10b के लिए और नीचे होता है one minus 10a into 10b आप इसमें value पूट करिये आपका answer find हो जाएगा हम आपके लिए find answer पता जेते हैं, answer क्या आएगा, answer आएगा, option number C, अगर कोई doubt है, तो पूछ सकते हैं आप, चलिए, next question दे रखा है, उसने, yes, इसकी, हमें directly find करना कैसे होगा, तो आप जानते होंगे, determinate कैसे, इस चीज़ का जाद रखेंगे, friends, कहीं ये होता है, कहीं, इस तरीके से होता है, इनमें बहुत फर्क है, इस फर्क को देखना है, आपको तो आप हमारी वीडियो देखिए, उसमें matrix जो दे रखा है, और scientific जो दे रखा है, उसमें difference बता रखा है, क्या क्या difference होता है, कैसे क्या क्या करना होता है देखिए इसको solve करना केसे करेंगे हम देखें लेकिए चलता है यह 1 लिया आPS अब देख सकते हैं कैसे सॉल्ब कर एक किया जाता था कि इसके सामने जो रो ती है उसको ईली लेते और और उसको जो कॉलम होता है उसे अटा देते हैं तो फिर बसा किया है आप एक्स यह अटा दिया, यह अटा दिया, तो वहरों बचा y, तो हमारा answer देख सकते हैं, क्या बन कहा रहा, x plus y, तो friends, x plus y का कोई answer है, आपको देखाई दे रहा है, नहीं देना, तो option number d, none, कोई नहीं है, friends, देखिए, minus plus की ही, थोड़ी बहुत changes दे रखिए, minus सी mistake होते हैं, आप गलत प्रायक किता है, friends, देखिए, तो देखिए, पासे में कितनी side होते हैं, total, 6 होती है, तो 6 chance होते हैं, total chance कितनी होते हैं, 6 होते हैं, मतलब 6 आ सकते हैं, अलवे कि उसने क्या बोला, 3 और 4, यहा का मतलब होता है, और या अतफार लगा दें, तो भी, और ही होता है, तो np3, equal to, दे रखा यह, तो n की value क्या होगी, तो n की value find करेंगे, friends, कैसे करेंगे, देखिए, हम जानते हैं, इसको खोलना, इसका formula क्या होता है, factorial n upon मुदाता, factorial n minus 3, के लिए, यह होता है, यह factorial लगावा, friends, factorial, equal to, दे रखा, इसने, 9240, के लिए, मतलब 9,240, अब देखिए, solve करेंगे, तो क्या करेंगे, अगर इस n को break कर दे, हम कैसे break कर दे, अगर हम लिख दे, n को, n, n minus 1, n minus 2, और n minus 3, तो n minus 3, से n minus 3 कर जाएगा, तो मतलब बचेगा, n into n plus, sorry, n minus 1, n minus 2, equal to, यह, आप इसे solve करेंगे, friends, तो हम solve करके पाएँगे, कि हमारा answer क्या आता है, option number C, 22 आए प्लस, sorry, A, B, C, तीनों का है, A, P सीरीज में, तो B, C, B, C, C, A, और A, B, किस में होंगे, तो friends, आप जान लीजिए इस बात को, कि जो सीरीज यहां दे रखिए, जो सीरीज यहां दे रखिए, और इसी के यही element आगे चक्रिकरम में दोहरा जा रहे हैं, चक्रिकरम से मेरा मत मतलब इस तरीके से हो, मतलब वही elements बार-बार सम हो रहा हो, तो इस तरीके से जो भी हमारे पास कोई भी सीरीज दे रखिए, अगर यह AP में होंगे, तो यह भी AP में होंगे, friends, जैसे यहां है, अगर आपको देखना चाहिए, तो देख सकते है, AP स्रीज का क्या condition होती है, जो किसके होता है, मिड़ वाले के, देख सकते हैं, AC एकल टू क्या है, 2B बनता है, या फिर हम B निकालेंगे, तो इस तरीके से आएगा हमारा, ठीक है, ऐसे हम इस वाले का देखेंगे, कि इसका कुछ बन रहा है, ऐसे, अगर हम लिख देए, AC की जीका क्या लिख सकते हैं, AC की की जीके लिख सकते हैं हम, 2B, ठीक है, और इन दोनों का सम करके देखेंगे हम, कि क्या निकल के आता है, तो इन दोनों का सम निकल के आएगा हमारे पस, 4B, आप देख सकते हैं, 4B निकल के आएगा, के लिए, इसकी जीका हमने लिख दिया, 2B, के लिए, तो देखो, ये तो और AC की जगए हमने यहां से condition निकाला तो क्या हो गया टोटल 4B तो हमने क्या बता है तो mid वाला आता है twice of इन दोनों के sum के इन दोनों का sum करने के बाद mid वाले का twice करेंगे तो देखेंगे यहां 4B तो इनका निकला sum ठीक है आप देख सकते हैं जो 4B निकला है किसका sum निकला है 4B sum निकला है last और first का sum 4B clear और mid वाले का हमने क्या निकला है 2B तो हो गया ना बाहर वालों का sum बीच वाले के दुगने के बराबर होता है देखिए बाहर वालों का sum क्या है 2B, sorry 4B medium वाले का क्या है 2B तो 2B में 2 से multiply किया twice किया तो friends क्या आएगा 4B तो आप देख सकते हैं ये भी किसमें AP स्रीज में next चलते है next देखिए फ्रेट्स 14 माँ question देखाए किसी निच्छत गटना के गटने की संभावना हमेशा होती है 1% वालता 1 होती है आप देख सकते हैं कोई भी संभावना या कोई प्रैक्त बगरा probability बगरा पढ़ते हैं तो उसमें maximum कितनी होती है 1 उसमें यही पुछा है गटने की संभावना हमेशा कितनी होती है 1 के बरावर होती है 1 से जादा नहीं next देखिए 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 ब्रत की समीकर निकाल है जिसके केंदर मूल बिंदू है और जिसकी तरिज्या 5 है तो जान लिजिए मूल बिंदू मतलब केंदर की बात कर रहा है मूल बिंदू मतलब 0-0 तो आप जानते होंगे हमारे ब्रत की एक्वेशन होती है अब रहती एक्वेशन होती फ्रेंट्स X का स्क्वाइर प्लस Y का स्क्वाइर प्लस 2GX प्लस 2Y sorry 2HY plus C equal to 0 तो देखिए उसने केंद्र क्या बोलती है 0 तो केंद्र 00 बोलती है मतलब मूल बिंदू है तो यह भी 0 बन गया यह भी 0 बन गया किया बचा केंद्र सुब्स C निकालने के दिए होता है हमारे पास आप केंदर की equation जानते हो केंदर कैसे निकाला जाता है केंदर निकाला जाता हमारा G का square Y का, sorry F का square minus C करते थे और इसलिए तरिज़ा दे रखे कितनी 5, ये तरिज़ा का formula होता है ये तरिज़ा का formula है कुछ इस तरीके से कैसे under root में C आया minus का वो भी क्योंको minus कर रहे थे हम तो यहां आया 5 था, इसके तरिज़ा दे रखे 5 clear जब तरिज़ा 5 दे रखे ये हमारे पास 0,0 होगे तो ये बन गया हमारे पास C आया तो वो side हमें square करते हैं तो देख पाएंगे C equal to क्या आया 25 clear, C equal to आया 25 तो हम उस equation पूट करेंगे जो हमने आपके लिए equation बताई थी तो आप क्या आएगा x square plus y square और g और h जो थे क्या थे, 0,0 थे इसलिए वो 0 बन गए, बचा हुआ C C क्या है, plus 25 तो हमारा answer क्या आया option number देख सकते है 25 में का option number B क्योंकर इसी में बन रहा है plus 25 ये बना हुआ next चलते है 16 बिंदू 1,2 और बिंदू इसकी पीच में दूरी निकाले गए, दूरी निकाले गए फर्मूला आप जानते हों दूरी निकाले का फर्मूला होता है x1 minus x2 का whole square plus इससे x1 माना, इससे x2 माना तो बटाएंगे तो क्या बचेगा यहां 2 आएगा 2 का square क्या होता है 4 होता है इसका square plus अब देखो ये 2 है 2 में से minus करेंगे y1 में से y2 minus करेंगे तो minus minus बन गया, तो ये क्या हो गया 5, 5 का square 25 और इसका अगरा 4 तो 29 आगया, तो under root 39 तो कौन सा अप्सा अप्सान, option number B next देखिए, इसने वो रखा है 2 x देखा है 2 root 2 और देखा है 4 4 का कौन सा पद मतलब GP series देखिए कि 128 होगा, clear? तो देखिए पहला के देखा है 2 तो पहला निकालने के लिए हमार पास पहला मालेंगे A, मतलब A दे रखा है 2 ठीक है और B निकलता, next निकलता है अगला के से निकलेंगे 2R, 3rd निकलेंगे तो R की पावर 2, क्योंगा आप देख सकते हैं पहले में कोई R नहीं है, 2nd वाले में 1R है 2, तो R और A हमें पता चल गया कि R क्या है 2, यदि 2 है A R क्या निकला, अंडरूट 2 तो देखिए, इसने पुछा ये कौन सा पद होगा के लिए, तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें कर सकते हैं 2 into R की पावर N, हमें नहीं पता कितना है तो equal to लिख दिया ये क्लिए ये कौन सा पद है हमें नहीं पता, तो देखिए अगर हमने इसे 2 से डिवाइड किया तो क्या आता है 2 से डिवाइड किया तो आया हमरे पास 64 क्लिए और देखिए, 64 आ गया ये हमरे पास तो हमारे पास आ गया अंडरूट 2 की पावर N इक्वल टू 64, तो 2 की पावर N को जब हमसे अंडरूट अटागे लिखें तो क्या लिख सकते है N अपॉन 2 2 की पावर N अपॉन 2 इक्वल टू 64 और 64 किसका स्कुएर होता है 2 की टम में, 2 बेस पर 64 का बाता है, जब हम 2 का 6 टाइम मल्टिप्लाइ करेंगे 2 दूना, 4 दूना, 8 दूना, 100 दूना, 32 दूना, 64 तो मतलब 6 टाइम करेंगे, 6 बार करेंगे तो हमर पास आया 2 की पावर N अपॉन 2 इक्वल टू 2 की पावर 6 तो गात अटा दीए तो पावर को पावर से हमने क्या किया इक्वल रख दिया तो आप देख सकते हैं तो N इकल टू आया 12 तो आप्शन नमर C तेकी फ्रेंट्स, नेक्स वेशन है साइन 6 A प्लस कॉस 6 A, मतलब पावर में है 6, तो कैसे करेंगे जब इभी ऐसा क्वेशन हो तो सबसे पहले हमें क्या करना है जब हमें ऐसा क्वेशन मिले है कि जिस पर पावर हम 3 का मल्टिप्लायर है तो सबसे बेस्ट तरीका होता है उसे 3 में हम मल्टिप्लायर में बनाएंगे कैसे? इसे हम लिख सकते हैं साइन 2 A की पावर 3 प्लस 2 A की पावर 3 तो आप जानते हैं इसे बोल देंगा A का Q और इसे बोल सकते हैं B का Q तो अब आप जानते हैं Q वाला फॉर्मूला खोलते हैं तो क्या बनता है A प्लस B इसको ब्रेक कर रहा हूँ है A Q प्लस B Q को और बनेगा A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर माइनस यह फॉर्मूला होता है जब यह फॉर्मूला होता है हमारे पास अब इसी को हमें क्या करना है solve करना है इसी पर पूट करना है A की जगर क्या पूट करेंगे sin स्क्वाइर A और B की जगा put करेंगे cos square A देखे, put करेंगे क्या बनता है आप जानते जब यहां करेंगे cos square A और sin square A दोनों गो एड़ करेंगे तो friends, इसकी value क्या होती है? 1 होती है कि sin square theta प्लस cos square theta equal to 1 बनता है तो इस तरीके से यह 1 आ गया sine square A और cos square A यह मर पस बच की आया अब इसमें दुगारा से हम क्या करेंगे अगर दुगारा थे हम इसमें जोड दें क्या जोडेंगे? आप समझिए जोडेंगे हम इसमें 2 sine square A into cos square A जोडेंगे और उतना ही उसमें घंटाएंगे मतलब 2 sine square A into cos square A तो हमारे पास यह स्क्वेट बनेगा कुछ इस तरीके से जो 4 राली टम को ले के मैंट बन जाएगा है क्या पास infantry कि से शब्सक्वार को सैच माइनस क्या के ट्ू सैन श्ग्वेर ए कॉस्वेर एक हो स्क्वेर और एक हुर मारे पास जो बचा वो बचा हुआ था पहली वाली टम का ये बचा हुआ था, sin square a, cos square a ये बचा हुआ था और ये हमारा कहा से बचा हुआ है जो हमने जितना add किया था, जितना subtract किया था, तो ये square में friends या square है, तो इसकी वाली क्या होती है 1, तो 1 का square 1 होता है, clear ये हो गया, तो हमारा पास आया 1 माइनस, वो आपास में जोड़ गया तो क्या है, 3 sin square a और cos square a, इस तरीखे से बचा, clear अब इसको हम किस तरीखे से all लिख सकते हैं, अगर हम इसे कर दें इस तरीखे से कुछ कि 4 से उपर नीचे multiply कर ले है तो हमारा पास क्या बनेगा, 4 से उपर नीचे multiply किया तो बना, 1 माइनस 3 अपवान 4, और एक ब्रेकर में लिख दिया हमने, 4 sin square a cos square a ये लिख दिया है, ये भी a ये है friends, ये लिख दिया हमने तो अब हम इसे क्या लिख सकते है, और तरीखे से, और हम लिख सकते है 1 माइनस 3 अपवान 4, अब इसको हमने इस तरीखे से लिखा कि मैं आपके लिए भी बताया था जब 2 sin a और cos a उपर लगा दिया हमने power, देख सकते है, power को ब्रेक करेंगे हुआ है, तो क्या उप्सन बन रहा है, मारा उप्सन बन रहा है option number B, चलिए next question दे रखा है इसे कैसे solve करेंगे, देखिए तो देखिए, next question दे रखा है 10 और ब्रेक्ट में दे रखा है 210 inverse 1 upon underwood 3 minus pi upon 3 तो फ्रेंड्स आप जानते है, 1 upon underwood 3 किसकी value होती है, 10 में यह होती है, friends तो हम लेख सकते हैं, यहाँ पर 10 तो ब्रेक्ट वाला था ही बहार clear, इसकी जगा लेख सकते है, 2 10 inverse 1 अब इसकी value क्या होती है, friends इसकी value होती है, 10 30 या 10 pi by 6 minus में क्या दर रखा है, मारा पास pi upon 3 clear अब 10 से 10 कट गया, क्योंकि inverse में है, यह simply है, तो 10 से 10 कट गया, यहाँ 2 आएगा, जो 2 pi upon 6 आएगा, 2 pi upon 6 तो 2 से cut out 3 आया, upon में तो क्या आया, pi by 3 minus pi upon 3, मतलब pi upon 3 minus pi upon 3, तो हमारा बास बनेगा 10 pi by 3 minus का pi by 3, तो pi by 3 से pi by 3 मतलब 0, तो 10 0 की आप जानते हैं, value क्या होती है, 0 तो option number A, next देखिए next देखा है, parivala, parivala की देखा है इसकी क्या हो, ना भी लंब पूछ रहा है, friends parivala के लिए क्लिए क्लिए, man formula क्या होता है, man formula ना होता, friends 4 A X, तो यहाँ देख सकते हैं 4 A X होता है, तो इसमें कुछ बन रहा है, तो इसे हम इस तरीके जब बनाना चाहेंगे, तो कैसे बनाएंगे 9 upon 4 X, यह बनाएंगे, कैसे, 4 से 4 कट क्या तब ही, तो यह equation बनी होगी, ठीक है, तो हमारे पास A की value क्याने के लिए आसे comparison करेंगे, तो A की value आई, 9 upon 4, तो A कल्टू निकाला हमने, 9 upon 4, यह A की value आई, तो देखिए friends, जब हमारे पास A की value आई, 9 upon 4, तो नावी लंब की लंबाई का formula आवता friends, 4A, के लिए अब यहां से निकाल सकते हैं, 9 upon 4, तो 4 से 4 कट गया, तो एक, हमारे पास जो नावी लंब की लंबाई आई, तो क्या आई, friends, 9, तो option देख सकते हैं, option number D, चलिए next चलते हैं, next दे रखा है, question number 21, pi upon 2, limit दे रखा है, 0, 2, pi upon 2, और equal 2 बोल रखा है, 1 upon 1 plus 10x, dx, क आप से पहले क्या करेंगे, हम 10 को sign upon cost में convert करेंगे, तो sign upon cost में convert करने के बाद, जब इसका answer निकालेंगे, तो friends, इसका answer आईगा, हमारे पास, pi by 4, ठीके, friends, आप भी समझ में नहीं आए, तो आप हमें comment कर सकते हैं, तो देखे, friends, question number 22, इसमें दे रखा है, ita की पावर 1, 107 plus ita की पावर 220 और 241 और 362 दे रखा है, तो देखे, आप जान, आपको यह पता होगा, नहीं पता तो आप जान लें, कि ita equal to होता है, minus का 1, अईटा स्कार होता है, friends, minus का 1, ita की पावर q होता है, friends, minus का ita, और ita की पावर 4 होता है, friends, 1, इतना जान लीजिए, तो वह ही करें मतलब 4 से डिवाइड करते हैं, तो 4 से डिवाइड करते हैं, तो आप देख सकते हैं, 104 में, तो पूरी तरह से चल जाएगा, तो हम इसे क्या लेख सकते हैं, हम लेख सकते हैं, friends, ita की पावर 104 प्लस 3, पहली वाली को, तो दूसरा मतलब क्या वाश्का, 104 into ita की पावर 3, यह हुआ, तो यह तो 4 से पूरी तरह से डिवाइड हो गया, तो इसकी वाली तो होगी 1, यह पूरी तरह से डिवाइड नहीं हो रहा, 4 से, तो आप देख सकते हैं, 3 है, तो मैंने अब क्या बताए था, minus के आईटा, ठीक है, फ्रेंट, minus के आईटा बताए था, ठीक है, इसकी इसका करेंगे, 220, 220 से पूरी तरह से 4 से डिवाइड होता है, ठीक है, यह प्लस का बना आ गया फिर, इसे डिवाइड करेंगे, 4 से, तो यह 240 वर जा रहा है, 240 में तो चला गया, लेकिन 1 बचा रहा है तो आप जानते हैं, तो बच्चे का प्लस का, आईटा, अब देखो, य 326 डिवाइड होता है कर नहीं होता है, यह देखिए, 326 डिवाइड करेंगे, तो होता है हमारे सामने, हाँ, 360 में पूर्ट ज़रे से डिवाइड हो गया, 4 से, हम लिख सकते हैं, 360 प्लस 2 आईटा की पावर, इसकी वली तो बन हो गई, लेकिन आईटा की पावर स्क्वार है बनाना, सब्दों से अक्षर मदब बनाने कितनी जाए जा सकते हैं, सबसे पहले जाने देखिए, कितने है टोटल नमबर, टोटल लेटर कितने हैं, 6, 6, अब देखिए, सेब नमर कौन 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 कितने हैं, एक कितनी वार है, तीन वार है, एन कितनी वार है, दो बार है, तो विस्तार में कौन सा मद्यपद होगा तो आप जानेए जब 10 दे रखा है 10 मतलब दे पता होता है जो हमें सा पावर जो N होती है N प्लस ये होता है मद्यपद 10 10 को डिवाइड किया 2 से 5 5 प्लस 1 मतलब 6 6 वे नमर पर होता है वह यह होता है मद्धपद कैसे आप जानते होंगे पहले क्या था सी यिरो फिर आता है पिर दाए सी वन चीटू ऐसे आते हैं अमरे पार लास्टम आता है सी टैन आपको पता होगा जितने नमर दे रखें लास्टम सबसे तो एक नमर फाल्टू आता है जब यहां 10 होंगे तो इसके कितने ब point निकाल सकते हैं मत्रों कैसे निकालते midpoint जितने निकलेंगे n निकलेंगे एंग्ट्स वन अपवंट टू तो बार आइबार को डिवाईड कि गया उसे तो मतलब छह बार गया चलिए नेक्स चलते है तो मसे देखिए हैं थो मतोपनी निक्स नेक्स फॉर्सम नमरch- पंट 15 लाउस्ट वांट ऑण पास 1 plus 1 upon factorial 1 plus 1 upon factorial 2 plus 1 upon 3 factorial देखें तुझे कैसे solve करेंगे तो आपने देखा हो एक formula e की power x का formula क्या होता है 1 plus x upon factorial 1 plus x upon factorial 2 plus sorry यहां x उसकार होता है x q upon factorial 3 so on ऐसे चलता रहता है infinity तक ठीक है इतना आपको पाता है अगर हम e की power 1 कर देते हैं तो यहां जहां x से वहां वाना आएगा तो हमार पास आएगा 1 upon 1 factorial 1 upon 2 factorial तो आप देख पाएंगे यही शीरीज बनती जाएगी जो हमार पास question में दे रखी है तो यह किसकी series है friends e की power 1 यह हम कह सकते हैं यह किसकी series है e की तो option आपकी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करने और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस आपसे नेक्स वीडियो में लेके आएंगे आपके लिए नेक्स क्वेशन पर बहुती जल्द थैंक यू फ्रेंड थैंक यू सो मच